सर फरोशी की तमन्ना अब हमारे दिल में है देखना है जोर कितना बासुमे का दिल में है वक्त आने दो बता देंगे तुझे ऐ आस्मा हम अभी से क्या बताएं क्या हमारे दिल में है जी हाँ ये पंक्तिया जब भी हमारे आपके कानों में गूजती है तो आँखों के सामने राम प्रशाद बिश्मिल करांतिगारी राम प्रशाद बिश्मिल का चेहरा बिलकुल प्रत्यक्ष्प दिखने लगता है वैसे आपको जानकारी के लिए बताएं कि इन पंक्तियों को बिश्मिल अजीमाबादी ने लिखा था लेकिन इसको फेमस किया था अराम प्रशाद बिश्मिल ने आज की क्लास में हम लोग पढ़ेंगे पिछले क्लास में मैंने आपको बताया कि चवरी-चवरा की घटना के बाद महात्मा गांदी को छे वर्श की सजा सुना दी गई 18 मार्च 1922 को अहमदाबाद के कोट में जज ब्रूम फिल्ड के द्वारा महात्मा गांदी को छे साल की सजा सुनाई गई और इस तरीके से महात्मा गांदी का जो पहला जन आंदोलन एक तरीके से पूरे हिंदुस्तान को करांदी के लहर में शमेट लिया था अचानक से जो है पुरा सिथिल पढ़ गया सांथ पढ़ गया महात्मा गांदी की हला की अगलती थी जिसके वज़े से महात्मा गांदी के साथ उनके अनुयायों ने भी उनके इस कृत्य का विरोध किया बाद में महात्मा गांदी खुद भी जो है इस बात को श्रिकार किया कि चावरा चावरी की घटना की वज़े से अश्योग आंदूलन को शमाप नहीं करना चाहिए था बहराल अश्योग आंदूलन के दवरान बिदेशी भासा बिदेशी लोग बिदेशी वस्तों का बहिस्कार बिदेशी कपड़ों की होली जलाई गई जिसका परडाम यह हुआ कि हिंदुस्तान में अब ब्रिटेन से बने हुए जो सामान इंपोर्ट होते थे आयात होते थे अब वो धीरे-धीरे कम हो गए ब्रिटेन में जब नई सरकार जो है नई सरकार का गठन हुआ तो प्रथम विस्तों जुद्ध के वज़े से जो अर्थ व्योस्था तहसना सुभी थी उसको पटरी पर लाना जो है उनके लिए सबसे बड़ी चुनवती थी और उसमें ब्रिटेन के बने हुए material कपड़ा भारत में जो है यूज नहीं हो रहे हैं उनका बहोली जलाया जा रहा है तो जाईरशी बात है भारत में कौन खरीदेगा क्यों खरीदेगा और भारत में कोई जो है ब्यापारी उसको नहीं पर्चेस करेगा तो जाईर शी बात है कोई इंपोर्ट क्यों करेगा तो फिर लंदन में यानि ब्रिटेन में उसका प्रोड़क्शन क्यों होगा यह तमाम ऐसी जो है बाते थी जिसके वज़े से ब्रिटिस गोवर्मेंट ने जो है इसके तहम में जाकर के पता किया तो पता चला महात्मा गांधी और महात्मा गांधी उधर जेल में बंद थे उस समय का ततकालिन वाई सराज इसका नाम था लाड रिडिंग लाड रिडिंग ने महात्मा गांधी को स्वास्त कारणों से दो वर्ष के बाद ही जेल से रिहा कर दिया यानि 22 में महात्मा गांदी जेल के अंदर गए और 1924 में 1922 में जेल में गए और 1924 में इनको स्वास्त कारणों से रिहा किया गया ऐसा ब्रिटिस कोवर्मेंट के द्वारा बताया गया लेकिन हकीकत कुछ और थी क्योंकि राजनित में हकीकत बतायी नहीं जाती और जो बतायी जाती है वो हकीकत होता ही नहीं है शही तो ये था कि महात्मा गांदी का स्वास्त नहीं ब्रिटिस कोवर्मेंट का स्वास्त जो एक खराको रहा था और महात्मा गांदी को जेल से छोड़ा गया और ये कथा उच्छ शमय की है जब महात्मा गांधी अभी जेल के अंदर थे उशी शमय धर्शन हुआ यूँ कि भारती राष्टी कांग्रेश के कुछ जो राष्टवादी नेता थे वो बड़ा जो है निराश हो गए थे महात्मा गांधी के इस जो है कृत्य से इसलिए 1923 का जो एलेक्शन होना था इस्टेट एसेंबली एलेक्शन होना था उसमें पार्टिस्पेट करना चाहते थे जिसमें प्रमुख व्यक्ति थे मोतिलाल नहरू और चितरंजन दास ये दोनों लोग चाहते थे कि भारती राष्टी कांग्रेस जो है एलेक्शन में पार्टिस्पेट करें चुनाव लड़े और चुनाव लड़ करके अपने प्रतनिधियों कोशन विधान परिशद में भेजे असेंबली में भेजे वहाँ पहुंच करके हम लोग यानि असेंबली के अंदर भी और असेंबली के बाहर भी ब्रिटिस हुकूमत का विरोध करेंगे लेकिन स्वयम महात्मा गांधी इसके पक्षमित नहीं थे जेल में बंद महात्मा गांधी से जो ये पुछा गया तो उन्होंने कहा कि मेरा कभी इरादा एशा नहीं था और नहीं होगा 1922 का जब गया अधिवेशन हुआ गया ये जगह पढ़ती है अब बिहार में कहां पढ़ती है बिहार में जब गया अधिवेशन हुआ गया अधिवेशन कौन 1922 का अध्यक्ष बनाए गए कौन अध्यक्ष बनाए गए चितरंजन दास श्री आर्दाज जिसको जो है कहा जाता था और ये महात्मा गांधी के हलांकि परम अनुयाई थे लेकिन अवसायोग आंदोलन के वापस लिये जाने की कारण अब महात्मा गांधी से थुदा सा इनका जो है विरत्ती हो गई थी ये सबसे बड़े इस बात के पक्षदर थे कि भारती राश्टी कांग्नेश को चुना उलड़ना चाहिए और असेंबली में पहुंच करके वहाँ पर भी ब्रिटिस गोवर्मेंट का फिरोट करना चाहिए लेकिन डाक्टर राजंदर पुर्शाद मदन मोहन मालवी शरीखे कुछ ऐसे लोग थे जो की महात्मा गांधी के परमभक्त थे और महात्मा गांधी के जो है अलावा वो किसी और की बाद सुखार ही नहीं कर सकते थे यही वज़ा था कि चित्रंजन दास के इस बिचार का गया में बिरोध हुआ इनके द्वारा रखा हुआ प्रस्ताओ कि असेंबली में अपनी उपसिती दर्ज होना चाहिए पास नहीं हो सका तो इन्होंने त्याग पत्र दे दिया किसने सी आरदास ने जो है प्याग पत्र दे दिया रिजाइन दे दिया और रिजाइन दे करके और चले आए कहाँ पर वहाँ से चले आए कहाँ पर जी हाँ इलहाबाद और इलहाबाद में आकर के जो है फर्स्ट जनवरी के दिन एक राजनितिक दल का अस्थापना किया ज तो एक जनवरी 1923 को किया गया था स्वराज पार्टी का पहले नाम क्या था तो पहले इसे कांग्रेश खिलाफ़त स्वराज पार्टी कहा जाता था कांग्रेश खिलाफ़त स्वराज पार्टी खिलाफ़त आंदोलन के कुछ जो है उस्वराफ़त आंदोलन अभी देश के अंदर चल रहा था कुछ नेताओं ने इस पर एतराज जताया तो जाहिन सी बात थी खिलाफ़त सब्द भी अटाना पड़ा और कांग्रेश जनों के ए अस्थापना कहां पर किया गया तो आप कहेंगे कि इलाहाबाद में किया गया तब इसे इलाहाबाद के नाम से ही जाना जाता था किस नाम से इलाहाबाद के नाम से ही इसको जाना जाता था सुराइट पार्टी की अस्थापना इलाहाबाद में किया गया और इसके संस्थापक कौन थे तो आप कहेंगे इसके संस्थापक थे इसके संस्थापक जी हाँ चितरंजन्दास, चितरंजन्दास जो के स्वाशंद्रभोश जी के राजमितीग गुरू थे और अलीपुर केस मैंने बताया था अलीपुर की घटना के बाद जो है ये काफी लाइम लाइट हुए थे ये भी बैरिश्टर थे इस संस्था के जो महासचीव थे जनरल सेक्रेटरी बनाए गए इस संस्था के महासचीव बनाए गए कौन मुतिलाल नहरू जो की पंडित नहरू के पिताजी थे मुतिलाल नहरू इस समाचार पत्र जो इस पारटी का अफिसियल न्यूज़ पेपर को डिकलियर किया गया उसका नाम था इंडिपेंडेंस हलांकि इस समाचार पत्र को जो है 1919 में ही जारी किया गया था मुतिलाल नहरू के द्वारा लेकिन इस समाचार पत्र को स्वराज पार्टी का ही आधिकारिक पत्र जो है कोशित किया गया और जिसके माध्यम से स्वराज पार्टी के संविधान और इसके प्रावधान को पब महात्मा गांदी के जेल से रिहा होने के बाद स्वराज पार्टी के तरफ महात्मा गांदी का भी रुख नरम रहा था। और इसलिए भी कि अपने पहले एलेक्शन में स्वराज पार्टी ने सांदार प्रदर्शन किया और नश्री प्रदर्शन किया बलकि बिठल भाई पटेल जो कि बल्लब भाई पटेल के बड़े भ्राता श्री थे केंद्रिय विधान समा के अध्यक्ष बनने वाले पहले भार भाई पटेल और केंद्रिय विधान सभा के अध्यक्ष बनने वाले ये पहले भारती हुए तब इस्पीकर के जो है पद को अध्यक्ष के रूप में जाना जाता था और यह हमेशा विपक्ष को मिलता था अब तो इस्पीकर का पद अब क्या ही बताया जाए शंसत की कारव पाई देखो जो व्यक्ति बिलकुल नहीं बोलता है उसे का नाम इस्पीकर है और बस प्लीज कीप कोईट कीप कोईट प्लीज उसी में जो है उसका पांच वरस भीत जाता है वहां अगर विपक्ष का व्यक्ति गर जो है बैठता तो साइद उस पत की गरिमा कुछ और होती जो की पहले थी अंग्रेजों ने भारतियों को रोकने के लिए ये काम किया था अध्यक्ष पक्त को जो है बाद में सत्ता पक्ष में जो है सत्ता पक्ष की ब्यक्ति को जो है रिजर्ब कर दिया गया और आजादी के बाद भी जो है यही चल रहा है बहर्हाल महात्मा गांधी जेल से रिहा होने के बाद 6.9.1924 के डिन गांधी और शितरंजन दास के बीच जो सम्झाता हुआ उसी को गांधी दास पेक्ट के नाम से जाना गया किसके किसके बीच ये सम्झाता हुआ महात्मा गांधी महात्मा गांधी और चितरंजन दाज के बीच जो है चितरंजन दाज के बीच ये समझावता हुआ इलाभाद में और इशी को गांधी दास पैक्ट की नाम से जो है जाना गया इसका प्रभाव क्या हुआ इसका प्रभाव क्या हुआ या इसके पीछे जो है उद्देश क्या था इसके पीछे उद्देश महात्मागांदी का उद्देश था जो कांग्रेश एक तरीके से जो है दो धड़ों में बट गई थी एक स्वराजी स्वराजीयों का पक्छले रही थी और एक कांग्रेशियो यानि इसके पीछे उद्देश क्या था तो उद्देश था कांग्रेश और स्वराज पार्टी में सम्झावता और हो भी गया महात्मा गांदी ने स्वराज पार्टी को भारती राष्टी कांग्रेश का अंग घुशित कर दिया और फिर ये दोनों जो है संस्थाएं एक साथ मिल करके जो है काम किया जब 1925 का अधिवेशन जो है भारती राष्टी कांग्रेश का 1925 वाला अधिवेशन हुआ और भारती राष्टी कांग्रेश का 1925 नहीं 1924 का अधिवेशन हुआ था कहां पर हुआ तो आप कहेंगे कि बेलगाओं में हुआ था बेलगाओं में हुआ और बेलगाओं में ये अध्यवेशन हुआ तो यहां पर अध्यक्ष बनाये कौन गए थे महात्मा गांदी जी और महात्मा गांदी का नम का प्रपोजल सबसे पहले चितरंजन दास नहीं रहे थे श्वराज पार्टी बहुत लंबा इसलिए नहीं चल पाई कि 1925 में अचानक से चितरंजद्दास की जो है मौत हो गई और इसलिए स्वराजियों में बात में जो है विक्टन भी हो गया था भारती राष्टी कांग्रेश वही शत्य और अहिंसा की निती पर जो है चल करके और आजादी के लिए प्रियास कर रही थी स्वराज पार्टी भी उसी ढर्रे पर चल रही थी लेकिन उन दिनों जो युवा करांतिकारियों का दल था उमाहत्मागान्दी के विचारों से जो है बहुत प्रभावित नहीं था और खून का बदला खून टेट फार टेट दुष्ट के साथ दुष्टता का वेवार करो की निती पर चल करके कुछ लोग देश में स्वराज की अस्थापना करना चाहते थे स्वतंत्रता अस्थापित करना चाहते थे और इसी लिए जो है एक्ष आर ए का गठन किया गया एक्ष आर ए बोले तो ये एक क्रांतिकारी जो है एक दल था क्रांतिकारी संगठन क्रांतिकारी संगठन एच आर ए बोले तो हिंदुस्तान रिपब्लिक हिंदुस्तान रिपब्लिक हिंदुस्तान रिपब्लिक एशोशियेशन हिंदुस्तान रिपब्लिक एशोशियेशन हिंदुस्तान रिपब्लिक एशोशियेशन और इसका गठन क कि आगया था किस सहर में जी सहर में गठन इसका जो हे अस्थापना हुआ उस शहर को उत्तर भारत का जो है उद्देश्च क्या था इस संगठंक को जो है अस्थापित करने के पीछे जो है उद्देश्च था बहरत की स्वतंत्रता बहरत की स्वतंत्रता चाहे जैसे भी हो भारत की स्वतंत्रता टिट फार टैट दुष्ट के साथ दुष्टता का विवहार करो कि निती कहीं कहीं आपको लिखा मिलेगा सठे साथ्यम समाचरेद का मतलब ही होता है तीट फार टैट यानि दुष्ट की साथ दुष्टता का विवहार करो और इस संगठन को अस्थापित करने वाले जो है संथापक का उन थे तो आप कहेंगे कि इस संथापक अस्थानिय जो है उद्योखपती थे बेवसाही थे उद्योग पती तुनक कहिए जिनका नाम था और कांतिकारी भी थे सचिंदर सान्याल सचिंदर सान्याल हलांकि वारानसी सहर से भी इनका जो है गहरा राता था सचिंदर सान्याल इसके अलावा जो है अन्य शहयोगियों में जो ब्यक्ति रहे उनमें आपके चंदर सेखर आजाद, भगवती चरण बुहरा, अर्राम प्रशाद बिश्मिल, सरीखे यह सहयोगी लोग थे और इन्होंने ह्रे के माध्यम से हिंदुस्तान रिपब्लिक एसोसियेशन के माध्यम से देश को आजाद कराने का वीड़ा उठाया, कहा जाता है कि सबसे पहले एजारे की जब बैठक भी कानपूर में पहला अधिवेशन भी कानपूर में ही आयुजित किया गया था, उश अधिवेशन में इन क्रान्तिकारियों ने चंदर सेखर आयाद ने उश अधिवेशन को सम्भूदित करते हुए कहा कि हिंदुस्तान में क्रान्तिकारी गत्विधियों को संचालित करने के लिए धन की जरूरत है, और हम क्रान्तिकारी तो निर्धन हैं, अपने पास पैसे नहीं है लेकिन जिल लोगों के खिलाप जो है युद्ध करना है वो लोग भी तो भारत में आये तो निर्धन थे दरवाजे दरवाजे घुंखुंग करके कबाड़ी खरी देते थे व्यापारी के रूप में इस इंडिया कंपणी भारत में आई थी अंग्रेज आये थे लेकίν ये इतने धनवान कैशे हो गए हिंदुस्तान को लूट करके हमारी पर्टी का टैग लाइन क्या है आदर शुवा करके क्या है शठे साथिम समाचरे यहीं तुष्ट की साथ दुष्टा का विवार करो अंग्रे जोने हिंदुस्तान को लूटा हिंदुस्तानियों को लूटा और हम लोग उनको लूटेंगे कहा जाता है कि कानपुर में सबसे पहले इंपीरियल बैंक आफ इंडिया को लूटने का प्लान किया गया था इंपीरियल बेंक आफ इंडिया जिसको की अब स्टेट बेंक आफ इंडिया ucharाता है अजादी से पहले इसको इम्पीरियल से इंडिया के नाम से आना जाता था हैं लेकिन बैंक में कैसा है कितना है को Ἀाल के वहां तक कैसे पहुँचा जाएगा क्योंकि बहुतेरे उस समय के ऐसे भी बैंक थे जहाँ आपकी भारती लोगों का एंट्री जो है पुरी तरीके से जो है वर्जित था तो सबसे पहले इस संगठन ने बैंकों को लूटने का जो है प्रियास किया लेकिन जब उस पर इन लोगों ने काम किया तो पता जला कि तब कलकता भारत में नोट प्रेश्वा करती थी वहाँ से जो है बैंक नोट या फिर जो है कोईन सिक्के प्रेन के माधियन से आयते थे और विभिन बैंकों तक वो भेजे जाते थे अब तो ऐशा नहीं है लेकिन पहले ऐशा ही था ब्रिटी सुकूमत में तब राम प्रशाद बिश्मिल ने विचार अपना जो है प्रस्तूत किया कि फिर बैंकों को लूटने से बहतर है ट्रेनों को ही लूट लू जिस ट्रेन के माधियम से कैस बैंकों तक पहुँचाया जाता है ट्रेन को लूटना बैंक के लूटने से जो है आसान है और कम मेहनत में अधिक फायदा होगा और उन्हें के ये विचार थे जिस विचार को जो है अंततो गत्वा एक्जिक्यूट किया गया और HRA यानि हिंदुस्तान रिपब्लिक एशोशियेशन हिंदुस्तान रिपब्लिक एशोशियेशन के द्वारा जो है पहली क्रांतिकारी घटना को अंजाम दिया गया और काकोरी की घटना काकोरी की घटना जो एक कव हुई थी तो वर्ष 1925 में 9 अगस्त के दिन हुई थी कव हुई थी 9 अगस्त के दिन हुई अगस्त का ही महिना क्यों चुना गया था उसके पिछे भी रिजन था हिंदी महिने में उसको भांदो कहते हैं अगस्त में ही आप लोग देखते हो उसी के आसपास जन्मास्ट मी तेवार जो है पढ़ा था और वैसे विभादों का महीना जो है बहुत रात जो होती है भयंकर काली रात होती है का महीने का जो है चैन किया गया और 9 अगस्त के दिन अंत्त्व गतवा वोश्भगड़ी आई जब एट डावन पैसेंजर ट्रेन का नाम क्या था जिसमें काकोरी की घटना हुई जिसका नाम अब काकोरी ट्रेन एक्षन किया गया ट्रेन का नाम था सहारनपूर सहारनपूर पैसेंजर 8 डाउन शहारनपूर पैसेंजर 8 डाउन जो है ट्रेन थी और इस ट्रेन को जो है 9 अगस्त 1925 की रात को 9 अगस 1925 की रात को 2 बज करके 25 मिनट पर काकोरी वीलवी स्टेशन पर रोका गया काकोरी ट्रेन डकैती पहले इसको कहा जाता था लेकिन 2021 में आपके उत्तर प्रदेश के मुख्यमंतरी महुदे के द्वारा जो है इसका नाम बदला गया और अब इसे जो है काकोरी ट्रेन एक सन नाम दे दिया गया अगर उचा जाए कि काकोरी की घटना को किस संगठन में जो है अंजाम दिया था तो आप कहेंगे कि जिस संगठन में अंजाम दिया था अभी तो उस संगठन के बारे में मैंने आपको बताया था संगठन का नाम था हिंदुस्तान रिपब्लिक एशो क्रांतिकारी इसमें जो है कौन-कौन इन्वाल्ब रहे थे तो जो जो क्रांतिकारी इन्वाल्ब रहे हानाके दस लोग कहा जाता है कि इस घटना को अंजान दिये थे लेकिन चालिस लोगों को गिरफ़तार किया गया था इन क्रांतिकारिकों में प्रमुक्रूम से अराम प्रशाद बिश्मिल इन्हीं के घर पर मिटिंग हुई थी और ट्रेन रॉबरी की घटना को अंजाम देने का जो है बिचार इन्हीं का था अराम प्रशाद बिश्मिल उसके अलावा अस्फाक उल्ला खां काकोरी की घटना में सबसे बाद में गिरबतार होने वाले अगर कोई करांतिकारी था तो अस्फाक उल्ला खां थे अच्फाक उल्ला खान को मौत की सजा सुनाई जा चुकी थी उसके बाद जो है ये गिरवतार दिल्ली से हुए थे अपने ही एक मित्र की गड़दारी की वज़े से आप से पुछता है कि सबसे बाद में गिरवतार होने वाले करांतिकारी तो असफाक उल्ला खा थे तीसरे व्यक्ति थे जिनका नाम था क्या इनका नाम था राजंदर नात लाईडी और तीसरे व्यक्ति जो गिरफतार किये गये थे उनका नाम था यहीं मैं लिख देता हूँ रोशन लाल इन तीन को छोड़कर एक राजेंदर लाइडी ऐसे थे जिनका जन्म अस्थान अब बांगलादेश में पढ़ता है बांगलादेश के पबाना में पढ़ता है तब तो जो है वो भारत ही हुआ करता था बांगला देश के पबाना में बढ़ता है और ये अपने ननिहाल में रहा करते थे बनारश में इनके पिता जी और इनके बड़े पिता जी दोनों लोगों को अनुसिनल समीती के जो है जनिहाल में हुआ वाराणशी में हुआ और जब काकोरी की घटना हुई तब राजेंदर लाइडी कासी विद्यापीठ में एमे डुटी वर्स के जो है चात्रों थे। काकोरी ट्रेन एक्षन की घटना को अंजाम दिया गया और गलती से मनमत नाम गुता एक रांतिकारी थे जिनसे का जाता है कि माउजर जो कि जर्मनी का जो उसमिलों का रिवालवर हुआ करता था उसका रांतिकारियों ने इस्तमाल किया था ट्रेन को जबरदस्ति चैन पूलि जाल गिया गया और जो गार्ड था उसको माउजर दिखा दिया गया तो वो जो है बिल्कुल ऐसे सांत हो गया जैसे गार्ड के पास सेला गया हो अ और जिसक्ण गलती से जो है उससे गोली चल गई जिसके वज़ेसे एक यात्री की मौत हो गई थी जलदी-जलदी गार्ड के बगल में ही जो कमपार्टमेंट होता है जिसमें की सामान उगर रखे जाते हैं उसको तोड़ करके और इनलोगों ने जलदी-जलदी से उसमें से क्वाईन सिख के नोट जो मिला उसको लेकर के फरार हुए चादर में भर भर करके बान करके जो ही ये लोग फरार हो गए वहाँ से लेकिन इसी आपा धापी में एक चादर जो ही छूट गई और शुबह होते ही इस घटना ने चारो तरब को हराम मचा दिया जो चादर छूट गई थी उस चादर पर कुछ नंबर डाले गए थे और उसी नंबर के आधार पर पुलिस जो है उस धोबी को पकड़ लिया था जिसने जो है उस चादर को धुला था और उसी धोबी ने जो है बता दिया कि इस जो है चादर पनारशी लाल नामक व्यक्ति का है जो कि साजहापूर के रहने वाले थे कुछ लोगों का कहना है कि नहीं इस घटना में इनाम की जो घोषणा की गई थी उस इनाम के लालच में आकर के ही उस धोबी ने इस घटना की जानकारी पुलिस तक जो ही दे दी थी जो भी रहा होगा लेकिन वो चादर थी जिसके माध्यम से इन करांतिकारीयों तक पुलिस पहुँच गई और 40 लोगों को जो है गिरफ़तार किया गया था किसी एक घटना में सरवादिक गिरफ़तारी जो है यहीं पर हुई थी कहां पर हुई थी तो वो काकोरी की जो है काकोरी ट्रेंड डगैती में यानि काकोरी ट्रेंड एक्शन में जो है कुछ समय तक अपने केस का मुगदमा खुद जो है लड़ा कौन रामप्रशाद विश्मिल है लेकिन बाद में मदन मोहन मालवी जो है एक वकील की भूमिका निभाए और इन्होंने इस केस में को जो है देखा था अनकि उनके अलावा भी जो है और अलग-अलग रांतिकारियों के अलग-अलग वकीलों ने इस केस को जो है डिल किया लेकिन बहुत कोई फाइदा नहीं हुआ बहुत से लोग तमाम जो है प्रयास किये इवन देट कि इन करांतिकारियों को चार करांतिकारियों को फांसी की सजा सुनाया गया तो वाइसराय से मदन मोहनमालवी और उनके साथ जो है कुछ करांतिकारियों कुछ निताओं का दल जो है मदन मोहनमालवी शरीखे लोग वाइसराय से मिले लेकिन वो भी कुछ उसमें से मना किया इस मामले को ब्रिटेन की काउंसिल में प्रिवी काउंसिल जो मुकदमा भारत में फाइनल उस पर डिसिजन दे दिया जाता था तो उसके खिलाफ जो है लंदन के प्रिवी काउंसिल में जो है अपील की जाती थी वहां भी अपील किया गया लेकिन वहां समराट ने माननीशे मना कर दिया और अंततो गत्वा वो अशुब घड़ी आई जब जो है इस घटना के दो साल के बाद सबसे पहले जो है फाइसी दिया गया 25 दिसंबर 1927 को आप से ये पूछता है कि काकूरी की घटना में सबसे पहल पहले 25 दिसंबर 1927 को फाइसी दिया गया किसको राजेंदर नाथ लाइडी को फाइसी दिया गया और कहां पर दिया गया तो राजेंदर नाथ लाइडी को फाइसी दिया गया था गोंडा की जेल में कहां पर गोंडा जेल आज भी उस जेल में जो लोग वहां के होंगे इनका मुहाप्रतिमा आज भी जो है लगाई गई है शिलापट लगाया गया है जिस पर इनका जीवन बृतांत लिखा गया है और वो फासी घर आज भी जो है वहाँ पर है जहां राजिंदरनाद लाहडी को फासी दिया गया था उसके बाद 27 दिसंबर के दिन तो बाकी के दो लोगों को फासी दे दिया गया 1927 और जिनको फासी दिया गया उनमें राम परशाद बिश्मिल थे राम परशाद बिश्मिल राम परशाद बिश्मिल इनको फासी जो है दे दिया गया गोरगपुर जेल में याद रखेंगे बड़ा पूछता है किस क्रांतिकारी को कहां फांसी दिया गया गोरगपुर की जेल में जो है फांसी दिया गया था इसके अलावा रोशनलाल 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 को फांसी जो है दिया गया था नैनी जेल में यहीं बगल में लहाबाद में नैनी जेल में फांसी दिया गया था जबकि एक रांतिकारी जिनका नाम था असफाक उल्लाखा इनको जो है फांसी दिया गया था कहाँ पर फैजाबाद की जेल में फांसी दिया गया जिसको अब जो है अजोध्या के नाम से जान इनको फालसी दी दिया गया जिसे अब अजुधिया कहा जाता है वतन के लिए सहीद होने वाले मुश्रिन करांतिकारे जिनको कोड से सजा जो है दी गई थी वो थे अस्फाब उल्लाखां राजेंदर लाहिडी को छोड़ करके बाकिस सब लोग जो है उत्तर प्रदेश का जिलासा जहाँ पुरहे वहीं से के निवासी थे वहीं से बिलॉंग करते थे और काकोरी की घटना के दो शालबाद इन लोगों को फासी थे दिया गया इस घटना के मास्टर माइन जो थे वो थे चंदर सेखर आजाद कौन थे चंदर सेखर आजाद चंदर सेखर आजाद इस ट्रेन रॉबरी में ये भी जो है रहे थे लेकिन ये अंत तक गिरपतार नहीं हुए और गिरपतार नहीं हुए तो ब्रिटिस गवर्मेंट में इनके खिलाब तब 30,000 रुपे का इनाम गुशिद किया 30,000 उन दिनों बहुत बड़ी रकम हुआ करती थी लेकिन कभी भी चंदर सेखर आजाद गिरबतार नहीं हुए हमेशा ब्रिटिस पुलिस से वो आजाद ही रहे और इन्हें मौत भी नशीब हुई तो अपने हाथों नशीब हुई जिसकी कथा आगे जो है मैं बताओंगा लेकिन ट्रेन काकोरी की घटना ने उसका आज असर है कि लगनव के आसपास जो आम मलिहाबादी जो आम होते थे जो मैंगो जिसको भेजा जाता है एक्सपोर्ट किया जाता है विदेशन को उसका ब्रांड निम पहले नबाब गुआ करता था उसका नाम बदल करके अब काकोरी आम कर दिया गया है काकोरी आम आपकी परिछाओं के द्रिश्टी कौर से ये भी जो है important है भारती राश्टी कांग्रेश के साथ कंदे से कंधा मिला करके चलने का वादा करने वाली All India Muslim League महात्मा गांधी जब अध्यक्ष बनाए गए थे बेलगाउं के अध्यूशन में तो लीग जो है वहीं से कांग्रेश से अलग हो गई और अलग हो गई तो कांग्रेश के खिलाब जहरो गलना सुन किया और All India Muslim League के निताओं ने जो है अपना बयान बाजी किया कि शत्य और अहिंसा के उपदेश देने वाले लोग इस बात पर क्यों मौन है जब उनकी पार्टी से संबंद रखने वाले कुछ नविवग काकोरी जैसी घटना को अंजाग देते हैं बीचपूर या एक दो जग़ा और भी जो है इससे पहले भी एचारे के द्वारा डकैती किया गया था लेकिन उतना बड़े पैमाने पर नहीं और उसका बस जो है शिधा सा जो है उद्देश सिथा इसका उद्देश सिथा क्या भारत की श्वतंद्रता बाकी इसके पीछे और कोई दुर्भावना नहीं थी महात्मा गांदी उससे में वायकूम अंदोलन में जो है दच्छिर भारत में व्यश्त थे महात्मा गांदी जी ने भी अपना विचार विक्त किया कहा काकोरी जैसी घटना को अंजाम देने वाले लोग क्रांतिकारी हो शकते हैं लेकिन वो कभी गाधिवादी नहीं हो शकते हैं बहरहाल जो भी रहा वहीं वो दौर्था देश के अंदर कहा जाता है कि इसी घटना के बाद जो काकोरी की घटना हुई 9 अगस 1925 को इसी घटना के बाद एक महान भाव के ज्वारा एक संगठन की अस्थापना भी किया गया हला कि इनका भी उश्यमे जो है रवया तटस्तता वाली ही रही थी लेकिन जिस संगठन की इन्होंने अस्थापना किया उसका नाम था आरेसेस यानि राश्टिय स्वयम सेवक संग अब तो ख़र पुछना ही नहीं है और इसकी अस्थापना होती है 27 शितंबर 1925 को कहा पर इसकी अस्थापना हुई? इस संगठन की अस्थापना हुई थे नागपूर में कहा पर? नागपूर में उन दिनों इस संगठन ने इस घटना का समर्थन किया इनक्रांतिकारियों का संगठन जो है समर्थन किया था इसके संथापक कौन थे? इसके संथापक थे डाक्टर केशो बलिराम हेगेडवार ये वो शंगठन था जिसने काकूरी की घटना के तर्मिया क्रांतिकारियों का जो है शमर्थन किया था यही RSS आज भी जो है मोहन भागवत जिसके जो है प्रमुख है और बात के दिनों में जनसंग और भारती जनता पार्टी जैसी राजनितिक संस्थाएं इसी RSS के गोंद से कोंग से जो है जन्म लिया था बारहाल उन दिनों एक क्रांतिकारी संगठन के रूप में इसको अस्थापित किये जाने का जो है डाक्टर केशो बलिराम का हेड़वार का जो एक प्रियास था बात के दिनों में फिर जो है RSS का मूल चरित्र ही बदल गया और महात्मागांदी के और सहयोग महात्मागांदी के भारत छोड़ो आंदोलन या ऐसे तमाम ऐसे जो है मौके आए जब इस संगठन में महात्मागांदी के इस आंदोलनों का भी भिरोद किया था एक दम से जो है इसका चरित्र ही बदल गया था इस संगठन का वो अलग बात है कि इससे जुड़े हुए लोग अब तो राष्ट भक्ति का सर्टिफिकेट बाढ़ रहे हैं ब小 हाल आज के इस सेशन में बस इतना ही अगले क्लास में जो है हम मिलेंगे तो आप से बताएंगे 1905 के बाद जो है क्या क्या हुआ था क्यों हुआ कैसे हुआ आज बस इतना Thank you so much मिलते हैं अगले दिन अगली क्लास में